हेलो एवरीवन, हम class 8 hamara rajasthan बुक को डिस्कस कर रहे हैं और आज के इस वीडियो में हम इस बुक का चैप्टर नंबर 2, जिसका टाइटल है 1857 का स्वतंत्रता संग्राम एवं राजस्थान, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। आप सभी को पता है हमारा राजस्थान जो बुक है ये राजस्थान के हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। इस चैप्टर में 1857 के स्वतंत्रता संग्राम में राजस्थान का क्या महत्वपूर्ण योगदान रहा, उससे रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स इस चैप्टर में बताए हुए हैं, उन सभी के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। भारत में आज़ादी के लिए चेतना और संघर्ष का इतिहास हमारे लिए स्मरणीय है। आज हम जो स्वतंत्र भारत में बैठे हुए हैं उसके लिए लोगों ने जो संघर्ष है वो बहुत पहले से स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि आप सभी को पता है कि लगभग अंग्रेजों ने लगभग 200 सालों तक हमारे भारत पर अपना अधिकार रखा था। तो ये जो संघर्ष है वो 1857 की क्रांति के साथ में ही शुरू हो जाता है। 1857 का स्वतंत्रता संग्राम भारतीय इतिहास की महत्वपूर्ण घटना है। इस बुक के जो class 8 की हमारा राजस्थान की जो बुक है, इस बुक के चैप्टर नंबर 1 में हम ये डिस्कस कर चुके हैं कि जैसे ही मुगल साम्राज्य का पतन होने लगता है, मतलब औरंगजेब की मृत्यु हुई, उसके बाद में मुगल साम्राज्य में कोई भी शक्तिशाली राजा जो है उभर करके सामने नहीं आया। तो उस समय जो है वो मराठा अपने आप को एक शक्तिशाली राज्य के रूप में स्थापित करने की कोशिश करते हैं और उत्तर भारत में अपना विस्तार करने की सोचते हैं। और इसी विस्तारवादी नीति के तहत जो है वो मालवा, गुजरात और राजपूताना की जो देसी रियासतें हैं उन पर आक्रमण करना शुरू कर देते हैं। और राजस्थान में तो अगर हम देखें तो देसी रियासतों का जो उत्तराधिकार संघर्ष था उसमें भी वो पार्टिसिपेट करना शुरू कर देते हैं, हस्तक्षेप करना शुरू कर देते हैं। तो, तो मराठाओं की इस हस्तक्षेपवादी नीति से बचने के लिए राजस्थान की राजपूताना के देसी रियासत, रा-, देसी रियासतों के जो शासक हैं वो अंग्रेजों के साथ में 1817 ईस्वी से 1818 ईस्वी के बीच में सहायक संधि कर लेते हैं कि अंग्रेज जो हैं वो हमारी सहायता करेंगे। तो 1818 ईस्वी तक राजस्थान के विभिन्न राज्यों ने अंग्रेजों से संधियां कर ली थी, जिसमें यह निश्चित किया गया कि राज्यों के आपसी विवादों का निपटारा अंग्रेजी कंपनी, अंग्रेज कंपनी सरकार ही करेगी। परंतु अंग्रेज कंपनी ने राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप, मतलब मेन मोटिव क्या था अंग्रेजों के साथ में संधि करने का कि आप हमारी सुरक्षा करोगे और कोई दूसरा हमारे ऊपर आक्रमण करेगा तो इसमें अंग्रेजी कंपनी जो है हमारी हेल्प करेगी। लेकिन अंग्रेजों ने इसके विपरीत क्या किया, जैसे ही संधियां की उन्होंने राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप, मतलब अपने अकॉर्डिंग राजा जो है वो उन्होंने बनाना स्टार्ट कर दिया। किसानों एवं जनसाधारण के हितों पर कुठाराघात करके राजस्थान में कंपनी के विरुद्ध असंतोष की भावना का प्रसार किया। मतलब जिस टारगेट को कंप्लीट करने, जिस उद्देश्य को पूरा करने के लिए अंग्रेजों से हमने संधियां की थी देसी रियासतों के राजाओं ने, उन ऑब्जेक्टिव के ऊपर काम ना करके अंग्रेजी कंपनी जो है उन्होंने राज्यों के आंतरिक मामलों में भी हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया, जिससे राजस्थान में जो है वो एक तरीके से जो अंग्रेज कंपनी थी, ब्रिटिश कंपनी थी, उसके खिलाफ में असंतोष की भावना का प्रसार हुआ। तो राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के क्या-क्या कारण थे उसके बारे में हम सबसे पहले देख लेते हैं। तो पहला कारण था कंपनी का राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप। संधि पत्र की शर्तों की अनदेखी करते हुए, मतलब 1817 से 1818 के बीच में जो सहायक संधि हुई उसमें जो मेन बातें लिखी हुई थी उसका अनदेखी किया ब्रिटिश कंपनी ने और अपने अकॉर्डिंग जो है वो राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने लगे। तो अनदेखी करते हुए अंग्रेजी राज, अंग्रेज राज्यों ने आंतरिक प्रशासन में हस्तक्षेप करने लगे। जैसे अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में जोधपुर के किले पर अधिकार कर लिया, मांगरोल के युद्ध में कोटा महाराव के विरुद्ध दीवान जालिम सिंह की मदद की अंग्रेजों ने। मेवाड़ प्रशासन में बार-बार हस्तक्षेप करने की कोशिश की। अंग्रेजों ने राज्यों की प्रभुसत्ता समाप्त कर उन्हें अपनी कृपा दृष्टि पर निर्भर बना दिया। तो एक कारण तो ये था जिसकी वजह से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई। दूसरा कारण था राज्यों में उत्तराधिकार के प्रश्न पर असंतोष। तो निसंतान राजाओं द्वारा गोद लेने संबंधी मामलों में कंपनी ने अपना निर्णय देसी रियासतों पर लादने की कोशिश की कि अगर कोई राजा के खुद की संतान नहीं है तो वो किसी से अडोप्ट नहीं कर सकता, वो राज्य जो है वो ब्रिटिश कंपनी के अंडर डायरेक्ट आ जाएगा। जिसमें 1826 ईस्वी में अलवर राज्य में हस्तक्षेप कर अलवर राज्य को दो हिस्सों में बांट दिया। 1826 ईस्वी में भरतपुर के लोहागढ़ दुर्ग को नष्ट कर पॉलिटिकल एजेंट के अधीन काउंसिल की नियुक्ति कर दी और 1844 ईस्वी में बांसवाड़ा महारावल लक्ष्मण सिंह की नाबालिगी के कारण की उम्र नहीं हुई राजा नहीं बन सकते, अंग्रेजी नियंत्रण की स्थापना आदि हस्तक्षेप से कंपनी सरकार के विरुद्ध राजाओं ने असंतोष की भावना बलवती होती गई। नेक्स्ट कारण है सामान्य जनता की भावना। तो राजस्थान में सामान्य जनता की भावना भी अंग्रेजों के विरुद्ध थी, क्योंकि अंग्रेजों की अपने धर्म की प्रचार नीति, सामाजिक सुधार, मतलब जो भी हमारे यहाँ पर जो भी एक तरीके से कुरीतियाँ चल रही थी उन सभी को नष्ट करने की, खत्म करने की कोशिश की। तो लोगों को तो क्या लगता था कि हमारी जो प्रथा है उनको नष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए जो सामान्य जनता है उनके खिलाफ हो गई। और आर्थिक नीतियों को मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कर लगाने लगे, राजाओं से ज़्यादा से ज़्यादा कर वसूलने लगे, तो राजा जो है वो जनता से वसूलने लगे, तो इनडायरेक्टली जनता जो है उससे परेशान हुई। तो यहाँ की जनता ने अपने धर्म और जीवन में अंग्रेजों की जो हस्तक्षेप जो है उसको स्वीकार नहीं किया और एक तरीके से विरोध किया। तो डूंगजी और जवारजी, ये जो शेखावटी वाला क्षेत्र है वहां पर एक तरीके से इन्होंने अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। और लोठू जाट, उनके द्वारा नसीराबाद की सैनिक छावनी को लूटना आम जनता में बहुत ही प्रसन्नता का कारण बना था। नेक्स्ट कारण है राज्यों के आर्थिक मामलों में हस्तक्षेप।
तो अंग्रेज कंपनी ने राज्यों के साथ में खिराज वसूलने की प्रथा द्वारा आर्थिक शोषण की नीति लागू कर दी। इसके अतिरिक्त राज्यों में शांति व्यवस्था के नाम पर भी धन वसूली की गई। 1822 ईस्वी में मेरवाड़ा बटालियन की स्थापना, 1834 में शेखावटी ब्रिगेड की स्थापना, 1835 ईस्वी में जोधपुर लीजियन का गठन, 1841 ईस्वी में मेवाड़ भील कोर की स्थापना कर कंपनी द्वारा इन सभी बटालियन के रखरखाव का खर्चा भी संबंधित राज्यों से वसूल किया गया। मतलब अलग अलग जगह पर जो अंग्रेज हैं उन्होंने अपनी छावनियां, अपने पुलिस जो सेंटर हैं वो स्थापित किए और सेना को स्थापित करने का खर्चा जो है वो अंग्रेज कंपनी नहीं देती थी, मतलब अंग्रेज कंपनी ने स्थापित किए और बोलते थे राजा तुम दो तुम्हारी सुरक्षा के लिए, बल्कि इनडायरेक्टली राजा अंग्रेज जो है वो अपना अधिकार वहां पर बनाने के लिए ये सारे सैनिक केंद्र जो है उन्होंने स्थापित किए थे। नेक्स्ट है सामंतों की मनोदशा। अठारह सौ अट्ठावन की संधि से पहले क्या होता था कि जो सामंत है उनके पास में अपनी अपनी सेना होती थी, तो जिस भी राज्य के अंडर वो आते थे उस राज्य को जब भी जरूरत होती थी तो ये सामंत जो है अपनी सेना के साथ में मिलकर के उस राज्य के लिए लड़ते थे। लेकिन जब अंग्रेजों ने इनकी सुरक्षा का जिम्मा ले लिया देसी रियासतों का, तो सामंतों जो हैं, सामंत जो हैं उनकी आर्थिक स्थिति काफी ज्यादा खराब हुई। तो अठारह सत्तावन की, अठारह सौ अट्ठावन की संधियों से पूर्व राज्य को मुख्यतः सामंतों पर ही निर्भर रहना पड़ता था। अतः संधि के पश्चात सामंतों पर उनकी निर्भरता समाप्त हो गई, क्योंकि सुरक्षा का जिम्मा तो अंग्रेजी सरकार ने ले लिया। तो सामंत अपनी दुखद स्थिति का उत्तरदायी जो है वो अंग्रेजों को ही मानते थे, अतः उनमें रोष बढ़ता गया। तो आउवा, कोठारिया और सलूम्बर ठिकाने जो हैं वो इसके उदाहरण हैं और उन्होंने साथ दिया जनता का अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। नेक्स्ट है तात्कालिक कारण। अब ये तो देखो, ये जो अब तक हमने कारण देखे तो लंबे कारण है कि काफी लंबे टाइम से प्रॉब्लम चलती आ रही थी। अब तात्कालिक कारण कि ऐसा क्या हुआ कि जिसकी वजह से तुरंत फुरत में जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई। तो भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तात्कालिक कारण ये था कि एनफील्ड राइफलों में प्रयुक्त कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया जाना था। और इसमें क्या होता था, कारतूस को आपको बंदूक में यूज करने से पहले मुंह में, मुंह से जो है उस कारतूस पे जो चर्बी लगी होती थी उसको हटाना पड़ता था, मतलब उस कारतूस को खोलना पड़ता था। ये चीजें जो हैं वो हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटी से जो बिलोंग करते थे सैनिक, उनको काफी ज्यादा आहत हुए हुए इससे, और इसलिए ये कारण बना जिसकी वजह से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई। क्रांति के प्रारंभ की अगर हम बात करें तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत मेरठ में 10 मई अठारह सौ सत्तावन को हुई। इस समय मेवाड़, मारवाड़ और जयपुर में ये जो भी इनके एजेंट हैं, इनके नाम आपको ध्यान में रखने हैं। तो मेवाड़ में पॉलिटिकल एजेंट था मेजर सावर्स और मारवाड़ में थे मॉक मैशन। नेक्स्ट है जयपुर में थे कर्नल ईडन, ये पॉलिटिकल एजेंट थे। और उस समय राजस्थान के तात्कालिक एजीजी थे, agent to governor general Lord George Patrick Lawrence, इन सभी के अधीन आते थे। मतलब ये हेड थे राजस्थान लेवल के और ये सारे अलग अलग एरिया को संभालते थे। अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय छह सैनिक छावनियां थी हमारे राजस्थान में। तो आपको ध्यान में ये रखना है कि इन छह में से पांच जो हैं वो अभी भी प्रेजेंट टाइम के राज, राजस्थान के अंडर आती हैं, लेकिन एक जगह ऐसी है जिसमें है नीमच। नीमच जो है वो एमपी में आती है। मतलब जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में उस समय राजपूताना में केंद्र थे, उनमें से एक केंद्र जो है वो अभी एमपी में आता है। ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, तो पहली छावनी है नसीराबाद, अजमेर इसका मुख्यालय और इसकी रेजिमेंट का नाम था पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री। नेक्स्ट है नीमच, ग्वालियर मुख्यालय, मालवा मेवाड़ राजपूताना रेजिमेंट, एरिनपुरा पाली के अंडर, देवली टोंक के under, Beawar Ajmer, Khairwada Udaipur. Bhil regiment, Mer regiment, Kota contingent और जोधपुर लीजियन। अब बात कर लेते हैं कि ये जो छह सैनिक छावनियां थी उस समय राजपूताना वाले क्षेत्र में, उसमें पांच हजार भारतीय सैनिक थे। कोई भी इसमें यूरोपियन सैनिक नहीं था। मतलब टोटली हमारे इंडिया के लोग और किसका शोषण करें, भारत के लोगों का ही शोषण करें। ओके, तो अदय एजीजी, अब लगा जो भी अंग्रेज जो मुख्य ऑफिसर थे उनको लगा कि ये तो सारे के सारे भारत के ही सैनिक है, तो अगर इनकी भावनाएं जो हैं इनको भी ऐसा लगा कि हमें साथ देना चाहिए तो ये तो इजीली जनता का साथ देंगे। तो जो हमारे एजीजे थे मिस्टर लॉरेंस, उनको उनके लिए उनके लिए इन सैनिकों को नियंत्रण में रखना एक गंभीर चिंता का विषय था। उन्नीस मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को एजीजी लॉरेंस को मेरठ विद्रोह की सूचना माउंट आबू में मिली। उसने सभी राज्यों को निर्देशित किया कि राज्यों में शांति व्यवस्था बनाए रखें और सख्ती से विद्रोहियों का दमन करें। उन्होंने बोल दिया सभी राज्यों को कि अगर आपके यहाँ पर कोई विरोध कर रहा है, कोई क्रांति कर रहा है, तो आप उसको शांत करवाओगे, ये आपकी जिम्मेदारी है। नसीराबाद में विद्रोह। अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को नसीराबाद छावनी में सैनिकों ने विद्रोह कर दिया। इन भारतीय सैनिकों ने तोपखाने के सैनिकों को अपनी तरफ मिलाकर तोपों पर अधिकार कर लिया। विदेशी विद्रोही सैनिकों ने छावनी को लूट लिया। मेजर स्पॉटिसवुड और न्यूबरी की हत्या कर सैनिकों ने दिल्ली की ओर प्रस्थान किया। नेक्स्ट है नीमच में विद्रोह। तीन जून अठारह सौ सत्तावन को नीमच छावनी में सैनिकों ने मोहम्मद अली बेग के नेतृत्व में विद्रोह कर शस्त्रागार में आग लगा दी। नीमच छावनी के कप्तान मैकडोनाल्ड ने किले की रक्षा का प्रयास किया, परंतु किले में तैनात सेना ने ही संघर्ष करना शुरू कर दिया। विद्रोही सैनिक चित्तौड़, हमीरगढ़, बनेड़ा में अंग्रेजी बंगलों को लूटते हुए सापरा पहुंचे। सापरा भीलवाड़ा वाला। शाहपुरा के जागीरदार ने सैनिक विद्रोही सैनिकों के लिए रसद की आपूर्ति की। नीमच में क्रांति की सूचना पाते ही सावर्स, सावर्स कहाँ के थे, कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे? ये थे मेवाड़ वाले रीजन की। मेवाड़ की एक पलटन को क्रांतिकारियों को निकालने भेजा और स्वयं नीमच की ओर बढ़ा। सावर्स ने कोटा, बूंदी और मेवाड़ की सेनाओं की सहायता से नीमच पर पूरा अधिकार अपना स्थापित कर लिया। नेक्स्ट है एरिनपुरा में विद्रोह। तो 21 अगस्त अठारह सत्तावन ईस्वी को एरनपुरा में विद्रोह प्रारंभ हो गया। जोधपुर लीजियन ने, मतलब यहाँ पर जो सेना की जो रेजिमेंट थी उसको जोधपुर लीजियन के नाम से जानते हैं। जोधपुर लीजियन ने मोती खां, सूबेदार शीतल प्रसाद और तिलक राम के नेतृत्व में विद्रोह का बिगुल बजा दिया। वे क्रांति के नेताओं के आदेशानुसार चलो दिल्ली मारो फिरंगी के नारे लगाते हुए दिल्ली की ओर चल पड़े। आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत जो है इन सैनिकों से मिलकर के इन्हें अपने साथ आउवा ले गया। नेक्स्ट है आउवा में विद्रोह। तो आउवा में क्रांति का नेतृत्व ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत द्वारा किया गया। आउवा, आसोप, आलनियावास, लांबिया, गूलर, रूडावास परगनों ने सैनिकों ने 8 सितंबर अठारह सत्तावन ईस्वी को बिठोड़ा पाली में कैप्टन हीथकोट व जोधपुर महाराजा तख्त सिंह की संयुक्त सेना को पराजित किया। 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को क्रांतिकारियों तथा जोधपुर के पॉलिटिकल एजेंट मोक मैसन के बीच चेलावास का युद्ध हुआ। इस युद्ध में मोक मैसन का सिर काटकर आउवा किले के दरवाजे पर टांग दिया गया। ब्रिगेडियर होम्स के नेतृत्व में सेना ने जनवरी अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में आउवा पर आक्रमण कर किले पर अधिकार किया। आउवा की क्रांति को आज भी लोग होली आदि के गीत लोकगीतों के माध्यम से याद करते हैं। ढोल बाजे चंग बाजे भलो बाजे बाकियो, एजेंट को मार कर दरवाजे पर टांकियो। ओके, तो हमारे जो लोकगीत है ना वो आपको बहुत सारी चीज़ें बताते हैं हमारे इतिहास के बारे में, हमारे रीति रिवाजों के बारे में। तो अपने लोकल लेवल पर उनको सुनने की कोशिश करो और पता लगाने की कोशिश करो कि हमारा जो राजस्थान है उसका जो इतिहास है वो कितना गौरवमयी हमेशा से रहा है। नेक्स्ट है कोटा में विद्रोह। कोटा में क्रांति की शुरुआत 15 अक्टूबर अठारह सत्तावन को लाला जयदयाल और मेहराब अली खान के द्वारा की गई। तो कहाँ पर किसने क्या किया था, क्रांति की थी, इसको लेकर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। राजस्थान में सबसे ज्यादा सुनियोजित और सुनियंत्रित क्रांति कोटा में हुई। विद्रोही सैनिकों ने कैप्टन बर्टन का सिर काटकर पूरे कोटा शहर में घुमाया। कोटा के महाराव राम सिंह द्वितीय को क्रांतिकारियों के द्वारा कोटा दुर्ग में कैद कर दिया गया। उपर्युक्त स्थानों के अलावा राजस्थान में कई ऐसे स्थल हैं जहां से क्रांति का शंखनाद हुआ था, जैसे बनेड़ा, कोठारिया आदि क्रांतिकारियों के शरण स्थल बने हुए थे। क्रांति का समापन जून अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी तक अंग्रेजों ने अधिकांश रियासतों पर पुनः अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। तात्या टोपे स्थापित कर तात्या टोपे कोटा के क्रांतिकारी जयदयाल और मेहराब अली खान को फांसी पर चढ़ा दिया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की असफलता क्यों हुई, क्या कारण थे? तो देखो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है उस अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का स्वाधीनता आंदोलन राजस्थान में पूरी निष्ठा और जोश के साथ चला, परंतु बहुत सारे ऐसे कारण हुए जिससे वो सफल नहीं हो पाई। तो अगर आप मानो, अगर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वो एक संगठित रूप में होती तो उसी समय जो है हम अंग्रेजों को हमारे देश से बाहर कर चुके होते। ओके, और इसकी वजह से जो काम 90 ईयर बाद में हो पाया वो 90 ईयर पहले ही कंप्लीट हो चुका होता। 1947 में मिली ना फिर हमें इंडिपेंडेंस। ओके, तो कारण क्या क्या रहे? देखो, सभी राजाओं ने, राजाओं में असंतोष तो था, लेकिन सभी राजा महाराजाओं ने अंग्रेजों का जो है वो साथ दिया। मतलब अधिकांश राजा महाराजा अंग्रेजों के साथ थे, उन्होंने देसी जनता का साथ नहीं दिया। क्रांति जो है वो लेट शुरू होने वाली थी, लेकिन समय से पहले ही प्रारंभ हो गई, जिसकी वजह से जो एक रणनीति जो बननी चाहिए थी वो बनी नहीं पाई ढंग से। ओके, और एक कनेक्शन जो है वो नहीं बन पाया। क्रांति की शुरुआत जो है वो सीमित स्थानों पर हुई। सीमित स्थानों पर क्यों हुई? सभी को पता था भाई इस समय शुरुआत करनी है, लेकिन पहले ही शुरुआत उसको कर दिया गया, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हुई। जहां लोगों पर एक बेसिक जो इंफ्रास्ट्रक्चर उनको तैयार करना था वो कर ही नहीं पाए थे। कोटा, नसीराबाद, भरतपुर, धौलपुर, टोंक आदि में विद्रोह अलग अलग समय पर शुरू हुआ। अगर राजस्थान में भी एक ही साथ एक ही टाइम पर शुरू होता तो अंग्रेजों को हर जगह पर जो क्रांति है उसको दबाना मुश्किल हो जाता, और ये कारण रहता कि अंग्रेज जो है या तो कोई समझौता करते या हमारे देश को छोड़ करके निकल लेते। एक कारण ये था कि कुशल और संगठित नेतृत्व का अभाव था। सब अपने अपने मन में नेता बने हुए थे, कोई एक स्ट्रेटजी नहीं थी कि इसके अकॉर्डिंग जो है हम काम करेंगे। राजस्थान के क्रांतिकारियों में परस्पर तालमेल नहीं था, इनके पास साधनों का अभाव था। मारवाड़, मेवाड़ और जयपुर आदि के शासकों ने तात्या टोपे का सहयोग नहीं दिया। तात्या टोपे का सहयोग देते तो मिलकर के अंग्रेजों को दूर किया जा सकता था। अब क्रांति के क्या परिणाम हुए? तो राजस्थान के शासकों ने क्रांति के प्रभाव रोकने के लिए पर्याप्त प्रयास किए। ब्रिटिश सरकार ने राजाओं को अंग्रेजी शिक्षा देना प्रारंभ किया। यही नहीं, पुरस्कार देना और उपाधियां देना भी शुरू कर दिया हमारे राजस्थान के जो देसी शासक थे उनको। सामंतों ने अंग्रेजों के विरुद्ध जो है संघर्ष किया था, इसलिए क्रांति की समाप्ति के पश्चात अंग्रेजों ने सामंत वर्ग की शक्ति को समाप्त करने की नीति अपनाई। अंग्रेजी शिक्षा पद्धति का विस्तार किया गया ताकि नौकरशाही में अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त अनुभवी और स्वामी भक्त व्यक्तियों को भर्ती किया जा सके। अंग्रेजों ने अपने सैनिक और व्यापारिक हितों की पूर्ति के लिए यातायात के साधनों का विकास किया। मतलब उनको लगा कि कनेक्टिविटी जो है उसके लिए हम ऐसी टेक्निक बनाई तो जल्दी से जल्दी जो है हम अगर कोई विद्रोह देखने को मिले तो उसको दबाने के लिए हम पहुंच सकें, इसलिए जो है वो रेल यातायात इन सभी के ऊपर फोकस किया गया। अठारह सौ सत्तावन क्रांति जो है भले ही अपने उद्देश्यों को प्राप्त ना कर सकी, परंतु इसने ब्रिटिश साम्राज्यवाद की जड़ों को हिलाकर रख दिया। यह क्रांति आगे की पीढ़ियों के लिए प्रेरणा स्रोत बनी और जो उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत की आज़ादी में महत्वपूर्ण सोपान सिद्ध हुई। तो ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान में कौन-कौन से क्षेत्र में क्रांति हुई, कौन-कौन सी छावनी थी, इन सभी के बारे में हमने डिस्कस किया है। अब चैप्टर में कुछ इंपॉर्टेंट शब्दावली है जिसमें अगर हम देखें तो फर्स्ट है विद्रोह। विद्रोह का अर्थ होता है बगावत।
नेक्स्ट है दमन, बलपूर्वक शांत करना। नेक्स्ट है छावनी, सैनिकों का डेरा। नेक्स्ट है एजीजी, गवर्नर जनरल का प्रतिनिधि। ओके, तो ये चैप्टर नंबर टू हमने कंप्लीट किया है class 8 hamara rajasthan बुक का। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब हमारे जो अदर इनिशिएटिव हैं उनको जाकर के भी व्यू कीजिए, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेंगे। आप चाहे राजस्थान के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, जैसे कि सुजस जो है वो हमने स्टार्ट कर रखा है, सुजस मंथली बुक आती है हमारे राजस्थान लेवल की, वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। दूसरा, हमने नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया है कि जो भी आपकी मंथली सुजस बुक है उसको हम क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी कंप्लीट करवाएंगे। तो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट जो है इसमें एक्स्ट्रा जो भी बेसिक फैक्ट्स हैं जो आपको प्रोवाइड वहाँ पर करवाए जाते हैं वो आप देखिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है वो एक बेनिफिशियल प्रोग्राम ये सिद्ध होगा। Okay, thank you.